भारत और चीन के रिष्टों को लेकार एक बहुत बड़ी ख़बर है एलेसी को लेकार एक बड़ा समझवता हुआ है अब इंडिया और चाइना जो हैं एक्री हो गए हैं ऑन पेट्रोलिंग अरेंजमेंट्स इंडिया कह रहा है कि हम 2020 से पहले चले गए हैं अगर ये इंडिया की पुजिशन है तो ये बड़ी इंपॉर्टन चीज है तो इससे ये बिल्कुल वाज़े होता है कि एक लिहास ही दुत्वा की भी बड़ी काम्यावी हूँ पीजेपी की बड़ी काम्यावी हूँ क्या से पावरफुल हो गया इंडिया वहां पे तो हम सुनते हैं गुरुपत बढ़िया तो क्या कहेंगे जान में कल भारतिय प्रधान मंतरी नरेन मोदी के जाने से पहले भारत और चीन के पीच एक बड़ा एग्रिमेंट हुए पेट्रोलिंग को लेकर चाइना के साथ आप लोगों की जो प्रॉब्लम्स हैं वो सॉल्फ होती जा रही हैं और जो टुप्स हैं वो भी एक तरह से निकलते जा रहे हैं तो अपने हुकमरानों को भी मैं ये बात समझाना चाहरा हूँ अब बात सुनों अब बलतों खैर तुम से होई कुछ नहीं रहा है तो देखें इंडिया चाइना दर्यों के लिए बहुत जबर्दस चीज आई हैं इंडिया बड़ी देर से कह रहा था को कि रिस्टोर करो 2020 वाली सिच्वेशन नादरीन चाइना जंग नहीं करता होता है ये बात जो लोग हिस्ट्री को जानते हैं चाइना ने पिछले कई दहाईयों से जंगें नहीं लड़ी है चाइना एकॉनमी पे जोर देता है वो पैसा कमाने पे जोर देता है जैसा कि इंडिया इस बार पाकिस्तान को अलाओ करेगा कि पाकिस्तान भी ब्रिक्स का पार्ट हो बॉर्डर को लेकर के उसमें चाइना इंडिया और चाइना बॉर्डर के 2020 वाले सिच्वेशन को मानने के लिए त्यार हो गया है जो कि कह सकते हैं भारत के लिए एक बहुत बड़ी क्यामियाबी है क्योंकि पिछले पांस सालों से भारत और चाना के बीच में जो टॉक हो र इसने को्ट हिए सब पर आप आपा किसे होने वाली है और उससे पहले चीन और भारत के बीच में शेहमत ही होना और उसमें चीनका आगडिर होना पहा दे है सकते हैं कि एक काफी पॉजिटिव निजढ़ा जो कि भारत और चाना की बीच में जो टेंसिन चली आ रही है दोस्तों एक बड़ी डिवलपमेंट है पिछले तकरीबन पांच साल से भारत और चाइना जो है वो मुसल से लगे हुए थे मामलात को नॉर्मलाइज करने में लेकिन अब इंडिया और चाइना जो है एक्री हो गए है अन पेट्रॉलिंग अर्रेंजमेंट्स इंडिया कह रहा है कि हम 2020 से पहले चले गया है यह वो कहते हैं यह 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 इंडिया की पुजिशन है अगर यह इंडिया की पुजिशन है तो यह बड़ी इंपॉर्टन चीज है यह बड़ी उनके लिए बहुत बड़ी एक डिवेलपमेंट है भाईया इस वजह से के इंडिया को अपने आपको आपको पता है पाकिस्तान के साफ ज़ग सीस्वायल किया था क्यों किया था इंडिया ने जो इंडिया को start करता था पाक किसी और को पता है पाकिस्तान के अंदर क्रिडिशम हुआ आज क्या पॉजिफिशन के अंदर कौेसिन आदाल आता है यह आपने क्या किया आपने इंडिया को free एंड देडिया इंडिया ने आपके साथ किसी और टॉपेक बात भी कोइं हुआ मैं आपको एक बात बता हूँ इंडिया इस वेरी माच इंट्रस्टेड इन कांफ्लिक्ट रेजोलुशन विज चाइना चाइना के साथ वो मसले सॉल्व करना चाहते है पाकिसान में वो मसलों को मैनेज करना चाहते है यह है वो बड़ा डिफरेंस इसकी एक वज़ा यह भी हो सकती है इंडिया यह समझता है कि पाकिस्तान के साथ तो पिछले 77 साल का मसला है और हमने बहुत दफ़ा कोशिश भी की बहुत दफ़ा पाकिस्तान ने भी कोशिश की तो मसले सॉल्व नहीं हुए तो लहाजा अब solution की तरफ नहीं जाते है manage की तरफ जाते है ताकि इनको थोड़ी मुश्किल में डाले जबके चाइना के साथ वो समझते है कि इतना बड़ा player है और उसको ignore भी नहीं किया जा सकता और अगर यह चीज सामने आगई है तो इसको फटाफाट ठीक किया जाए लेकिन इतना को ठीक किया जाए कि इंडिया की जो relevance है western world तक रहे क्योंकि ये भी एक तासूर है कि इंडिया चाहता है particularly Americans आज उसको support कर रहे हैं वो इसलिए support कर रहे हैं because इसका चाइना के साथ मसले हैं बेरहल इंडिया के जो foreign secretary है विकरम मिश्री साथ उन्होंने आज मीडिया से ये बात की कि जो military stand-off the line of actual control के उपर उसमें patrolling arrangements के हवाले से फैसला हो गया वो जो अलाके हैं डेम चॉक और डेप सांग के वहां तक ये military patrolling हो गई तो ये एक बड़ी development and dr. जे शंकर calls it as a अपनी success कहते है उसको ये इसमें इंडिया के military diplomacy है लेकिर जे शंकर कहते है कि this is the result or the product of the patient's diplomacy चाइना के साथ आपको सबर के साथ चीजों को करना पड़ता है आप abruptly चीजों को manage नहीं कर सकते हैं तो ये जो विकरम मिश्री साथ ने ये चीजें की है प्राइमिस्टर मोदी जो है वो आपको पता औरडी रशिया के अंदर likely possibility शी जिंग्पिंग से मिलेंगे अब देखते हैं कि next step क्या लिए जाते है ये जो चाइना इंडिया agreement की मेरेन देखते हैं ये को मुझे लेकर चैना को धेखना वह नहीं हुआ उस्में मेरे मेरे इंडिया जानी मेरें खेटी बुआ है वह की मिस्टेशकर 75 आपज्चाम老師 ये क्मिcol सी मिन्ग आपको केषवे श्यूह नकिदित मिल्कों के साथ consciously चीज़ों को देखना पड़ता है इतना कोई असान काम नहीं है चाइना के साथ चीज़ों करना लेकिन BRICS की मीटिंग से पहले इंडिया की तरफ से बियान आना that tells the story कि ये दोनों मुलकों के leadership की बुलाकाज जो होने बारी है 2014 से लेके 20 तक 18 दफ़ा मोदी साब और सी जिंग बिंग मिले और उनको शायद ये था कि मोदी साब को मैं चीज़ें चाइना के साथ मैनेज करना लूँगा वो जो जादू की जब ही मोदी साब डालते थे वो नहीं चली चाइना बिल्कुल डिफरेंट प्लेयर है बिल्कुल ही वो असान काम नहीं है वो चाइना से डील करना डिफिकल डिजसेंस में ना विकाज उनको पता है कि हमें वहां पे को अकाउंटबिलिटी तो है नहीं है उन्होंने को पांच साल के बाए जाके आवाम के सामने तो पेश नहीं होना होता उनको तो इसी की कोई फिकर नहीं है कि हमसे क्या पूचेंगे जो शी जिंपिंग करेंगे किसी को क्या प्रावल्लम है कौन बोल सकता है जी सवाले से देखें यह तो आपने बात कर दी कि पहले वाला इंडिया मीरा अगर मैं आप से डिलू साब को कहुंगे कैसे पावरफुल हो गया इंडिया वहां पे तो हम सुनते हैं घुरुपत बढ़िया तो क्या कहेंगे लॉजिकली दूँगा है कि हम लोग यहां पर आप तो सेंशियंद ना परितुरी दुनिया पे आप न्यूक्लिय कुछ नहीं कर सकते इंडिया चाइना और रशिया चांद पे न्यूक्लियर पावर प्लांट लगा रहे हैं चाइना ने कुछ दिर पहले चांद पे चावलो तो पूरी दुनिया में अगर उसको किसे ने सुपर वियन करानी है या ठेका देना तो इंडिया को दे रहे हैं क्यों दे रहे हैं वो टेकनोलजी में आगर बढ़ा भी हो गया है आई टी में तो आप किसे बड़ी बात मिसाल चाहिए